Chapter number nine biomolecules. हमारे बायोस्फीयर के अंदर लिविंग ऑर्गेनिज्म की इतनी वाइड डाइवर्सिटी है। एक जो क्वेश्चन हमारे माइंड में आ सकता है वो ये है कि क्या सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म सेम केमिकल से मिलके बने होते हैं? एलिमेंट्स और कंपाउंड्स जो हैं वो सेम एलिमेंट से मिलके बने होते हैं सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म। और आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि किस तरीके से एलिमेंटल एनालिसिस की जाती है। अगर हम एनालिसिस प्लांट टिश्यू पर करते हैं या फिर एनिमल टिश्यू पर या माइक्रोबियल पेस्ट पे, तो हमें एक लिस्ट मिलती है एलिमेंट्स की जो उसके अंदर प्रेजेंट होती है। जब हम एनालिसिस कर रहे हैं किसी भी टिश्यू पर, तो टिश्यू के अंदर प्रेजेंट जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी हमें लिस्ट मिल जाती है, क्या क्या प्रेजेंट है, carbon, hydrogen, oxygen, several other, और उनके respective content per unity mass living tissue के मिल जाती है। अगर हम सेम एनालिसिस अर्थ के क्रस्ट के एक पीस पर करते हैं as an example of non living matter, तो हमें क्या मिलती है, सिमिलर लिस्ट मिलती है। That means जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रेजेंट एलिमेंट है सेम वही एलिमेंट्स अर्थ क्रस्ट के अंदर भी प्रेजेंट है। तो क्या डिफरेंस है इन दोनों लिस्ट में? एब्सोल्यूट टर्म्स में कुछ ऐसा डिफरेंस नहीं बनाया जा सकता है कि ये एलिमेंट अर्थ क्रस्ट में प्रेजेंट है तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट नहीं है, लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट है, ऐसा नहीं है। सेम एलिमेंट जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रेजेंट है वो भी क्या प्रेजेंट है, अर्थ के अंदर प्रेजेंट है, अर्थ क्रस्ट के अंदर प्रेजेंट है, क्योंकि हम भी एक तरीके से मिट्टी से ही मिल के बने हैं। तो जो चीज़ अर्थ में, अर्थ, जो, जो चीज़ अर्थ के अंदर प्रेजेंट है ऑब्वियसली वो हमारे अंदर भी प्रेजेंट होगी। तो एब्सोल्यूट टर्म्स में कोई ऐसा डिस्टिंग्विश नहीं कर सक, डिस्टिंग्विश नहीं किया जा सकता है। लेकिन तो फिर आखिर क्या चीज़ है जिससे डिफरेंस बनाया जा सकता है? तो ये कहते हैं कि जब क्लोज़र एग्जामिनेशन किया जाता है तो उससे पता चलता है कि जो रिलेटिव अबंडेंस है कार्बन की और हाइड्रोजन की, वो as compare to other element वो हायर है, उसका कंटेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या है, ज़्यादा है than in the earth crust. Earth crust के कंपैरिजन में लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर जो कार्बन और हाइड्रोजन का कंटेंट है वो ज़्यादा होता है। मतलब ये कहिए अब लिविंग ऑर्गेनिज्म मोस्टली कार्बन और हाइड्रोजन से ही मिलकर बने होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक इंट्रो हुआ, क्या था क्या नहीं। अब हम बात करते हैं किस तरीके से केमिकल कंपोजिशन को एनालाइज करते हैं, how to analyse chemical composition. कि किसी भी टिश्यू के अंदर कोई एनिमल टिश्यू या फिर प्लांट टिश्यू ले लें आप, तो उसके अंदर आप देखते हैं कि क्या क्या एलिमेंट्स प्रेजेंट है। <clears throat> तो ये कह रहे हैं कि किस तरीके के ऑर्गेनिक कंपाउंड लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर पाए जाते हैं। किस तरीके से इसका आंसर का पता लगाया जाए, तो आंसर को पता लगाने के लिए आपको केमिकल एनालिसिस पर जाना पड़ेगा। आप कोई लिविंग टिश्यू लीजिए, लिविंग टिश्यू वेजिटेबल का भी हो सकता है और फिर कोई animal like piece of liver भी हो सकता है, और उसको ग्राइंड करिए ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड के अंदर C L three C C O O H using a mortar and pestle. इसकी मदद से आप आ, उसको ग्राइंड करिए, आपको एक थिक स्लरी मिलेगी। इस थिक स्लरी को आपको क्या करना है, छान लेना है चीज़ क्लोथ या फिर कॉटन की मदद से। तो आपको दो फ्रैक्शन मिलेंगे, एक एक फ्रैक्शन होगा फिल्ट्रेट या फिर more technically more technically acid soluble pool होगा जो छन के नीचे चला जाएगा, और एक होगा रिटेंटेड जो छनेगा नहीं और वो चलने के ऊपर ही रह जाएगा। एक एक चीज़ ये समझे, चलनी या फिर कोई चीज़ क्लोथ या फिर कॉटन है जो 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 चीज़ आपने ली है छानने के लिए, ठीक है। तो जो रिटेंटेंट है वो एसिड इनसॉल्युबल फ्रैक्शन होगा, वो एसिड में सॉल्युबल नहीं होगा। साइंटिस्ट ने क्या पाया है कि थाउजेंड्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड मिलते हैं कौन से फ्रैक्शन में, एसिड सॉल्युबल पूल में। हायर क्लास में आप पढ़ेंगे किस तरीके से लिविंग टिश्यू सैंपल को एनालाइज करते हैं और आइडेंटिफाई करते हैं पर्टिकुलर ऑर्गेनिक कंपाउंड को। यहाँ पर ये सफिशेंट होगा ये कहना है कि कंपाउंड को एक्सट्रैक्ट कर लेता है कोई भी, फिर उसको वेरियस सेपरेशन टेक्निक के थ्रू जाना पड़ता है। मतलब आपने कोई कंपाउंड आइसोलेट किया, फिर उसके बाद क्या होगा, उसके अंदर मिलावट पैदा होगी, मिलावट होगी ऑलरेडी उसके अंदर। ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्टली किसी चीज़ को आ, बिल्कुल प्यूरीफाई आइसोलेट करेंगे, नहीं, उसके अंदर थोड़ी बहुत और कंपाउंड्स की भी मिलावट होगी, तो उस वजह उसकी वजह से उस चीज़ को रिमूव करने के लिए वेरियस सेपरेशन टेक्निक्स का इस्तेमाल किया जाता है। तब तक कि in another words one isolate and purifies a compound, ठीक है। जितनी भी उसके साथ और कंपाउंड्स की इम्प्योरिटीज़ है उसको सेपरेट करना होता है। एनालिटिकल टेक्निक के थ्रू जब when apply to the compound, analytical analytical technique के थ्रू कंपाउंड पर जब ये चीज़ अप्लाई की जाती है तो एक आइडिया मिल जाता है मॉलिकुलर फार्मूला का और प्रोबेबल स्ट्रक्चर जो कंपाउंड का, ठीक है, प्रोबेबल स्ट्रक्चर कंपाउंड का पता लग जाता है। एनालिटिकल एनालिटिकल टेक्निक के थ्रू आपको क्या पता लगता है, मॉलिकुलर फार्मूला, मॉलिकुलर फार्मूला का एक आइडिया मिल जाता है कि क्या मॉलिकुलर फार्मूला होगा और साथ में एक कंपाउंड के स्ट्रक्चर के बारे में पता चल जाता है। जितने भी कार्बन कंपाउंड है जो हम लिविंग टिश्यू से जो हम लिविंग टिश्यू से मिल रहे हैं उसको क्या कहते हैं, बायोमोलिक्यूल कहते हैं। हालांकि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर have also got inorganic element. ऐसा नहीं है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर सिर्फ ऑर्गेनिक कंपाउंड ही प्रेजेंट हो गए, नहीं, ऐसा नहीं है। मैंने पहले भी कहा है कि जो कार्बन और हाइड्रोजन का कंटेंट है वो ज़्यादा है। अब ऐसा ऐसा तो नहीं कह सकते कि वो ज़्यादा है तो that means हमारे अंदर सिर्फ ऑर्गेनिक कंपाउंड ही है, नहीं, हमारे अंदर और भी इनऑर्गेनिक एलिमेंट पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि हमारे अंदर इनऑर्गेनिक एलिमेंट कंपाउंड भी पाए जाते हैं। तो किस तरीके से हम पता लगा हमें पता लगाया जाए कि हमें किस तरीके से पता चलेगा कि हमारे अंदर इनऑर्गेनिक, कुछ नहीं करना आपको, एक स्लाइटली डिफरेंट लेकिन एक डिस्ट्रक्टिव एक्सपेरिमेंट आपको करना पड़ेगा। आप कोई भी लिविंग टिश्यू लिए उसको वेट करिए, से आ लीफ या फिर लीवर का पीस कोई भी, और जो ये वेट है इसको कहते हैं वैट वेट, क्योंकि उसका जो अभी मॉइस्चर कंटेंट है वो उसी में प्रेजेंट है, तो इसको इस वजह से कहा गया है वेट वेट। उसको फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ड्राई करना है, जिससे जो मॉइस्चर कंटेंट प्रेजेंट है लिविंग टिश्यू के अंदर वो सब का सब क्या हो जाए, ख़त्म हो जाए, जिससे आपको ड्राई वेट मिल जाएगा। जितना पानी होगा वो इवेपोरेट कर जाएगा, रिमेनिंग मटेरियल आपको ड्राई वेट दे देगा। अगर टिश्यू को आप बर्न करते हैं तो उससे क्या होगा, जो कार्बन कंपाउंड होगा वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा सी ओ टू में, वाटर वेपर में, और सबका सब क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। जो रिमेनिंग कंटेंट बचेगा उसको क्या कहेंगे आप, ऐश कहेंगे। इस ऐश के अंदर क्या होता है, इनऑर्गेनिक एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं, जैसे calcium, magnesium etcetera. Inorganic compound जैसे सल्फेट, फॉस्फेट भी प्रेजेंट होते हैं एसिड सॉल्युबल फ्रैक्शन के अंदर। ठीक है, तो ऐश के अंदर हमने हमने क्या देख लिया, इनऑर्गेनिक एलिमेंट। आप पूछ रहे हैं कि हमें कैसे पता लगेगा कि हमारे अंदर इनऑर्गेनिक एलिमेंट प्रेजेंट है, तो हमने कहा कि आप कोई भी टिश्यू लीजिए, उसको जला दें आप, और साथ में उस टिश्यू को आपको ड्राई लेना है, मतलब उसको सुखा लेना है, जिससे उसका वाटर कंटेंट जितना भी है, मॉइस्चर कंटेंट, वो सब ख़त्म हो जाए। फिर उसके बाद जब आप उसको जला देंगे तो जितना भी कार्बन कंपाउंड होगा उसमें वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा to the C O two. C O two is a gas, वो इवेपोरेट हो जाएगी। सेम उसी तरीके से वाटर है, वाटर भी क्या हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा जब आप उसको जला देंगे। तो जो रिमेनिंग ऐश बचेगी उसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, इनऑर्गेनिक एलिमेंट जैसे calcium, calcium, magnesium etcetera. Inorganic compound जैसे सल्फेट, फॉस्फेट भी आपको एसिड सॉल्युबल फ्रैक्शन के अंदर मिलती हैं। इसी वजह से केमिकल एनालिसिस के थ्रू एलिमेंटल कंपोजिशन के बारे में पता चल जाता है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, कार्बन की फॉर्म में। वाइल जब हम एनालिसिस कंपाउंड के लिए करते हैं, देखो एलिमेंटल कंपोजिशन that means आपको एलिमेंट के बारे में पता चलेगा कि कौन सा एलिमेंट है। और जब हम कंपाउंड्स के लिए एनालिसिस करते हैं तो हमें और, और ये पता लगता है कि किस तरीके का ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रेजेंट है, ठीक है, इनऑर्गेनिक कंस्टिट्यूएंट क्या है लिविंग टिश्यू के अंदर। तो जब हम कंपाउंड के लिए एनालिसिस करते हैं तो हमें पता चलता है कि क्या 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 फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, जैसे aldehyde, ketone, aromatic compound etcetera. Biological point of view से, बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हम अमीनो एसिड को क्लासीफाई किया जा चुका है। We shall classify them into amino acid, sorry biological point of view से we shall classify them into amino acid. अच्छा देखो ये कह रहे हैं कि uh, हमारे जो हम वो करते हैं, uh, जब हम क्या करते हैं, uh, तो जब हम जब हम एनालिसिस करते हैं कंपाउंड के लिए तो बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हम उन कंपाउंड्स को कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं, अमीनो एसिड में, न्यूक्लियोटाइड बेस में, फैटी एसिड में। ठीक है, केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से हम ये कहेंगे उसके अंदर कौन सा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, aldehyde, ketone, aromatic compound etcetera. ठीक है, ये बात रही एक दो एस्पेक्ट के थ्रू की क्या परसेंट क्या परसेप्शन है केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से और क्या परसेप्शन है बायोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अमीनो एसिड ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जिनके अंदर अमीनो ग्रुप होते हैं और एसिडिक ग्रुप होते हैं एज सब्सटीट्यूएंट, वो भी किस पर, सेम कार्बन के ऊपर। अमीनो एसिड ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं जिनके अंदर अमीनो ग्रुप होता है और एसिडिक ग्रुप होता है, वो प्रेजेंट होता है सेम कार्बन पर, दैट इज़ अल्फा कार्बन पर। इसी वजह से उनको अल्फा अमीनो एसिड कहते हैं। ये क्या होता है, सब्सटीट्यूटेड मीथेन होते हैं। चार सब्सटीट्यूटेड ग्रुप, ग्रुप्स जो चार वैलेंसी पोजीशन को ऑक्यूपाई करते हैं, इनमें से एक हाइड्रोजन है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, अमीनो ग्रुप है और वेरिएबल ग्रुप है जिसको डिज़ाइन किया जाता है as R group. R group को वेरिएबल इसलिए वजह से कहा गया है क्योंकि आर ग्रुप अलग अलग अमीनो एसिड में वरी करता है। जैसे कहीं सिर्फ हाइड्रोजन होगा, कहीं C H two O H होगा, कहीं सी एच थ्री होगा, तो उस बेसिस पे ये जो आर ग्रुप होगा अमीनो एसिड के अंदर ये वेरिएबल, वेरिएबिलिटी शो करता है। आर ग्रुप के नेचर के बेसिस पर काफ़ी सारे अमीनो एसिड देखने को मिले। जैसे अगर हम बात करें those which occur in protein, तो वो अमीनो एसिड जो प्रोटीन के अंदर प्रेजेंट होते हैं तो उनमें क्या है, सिर्फ ट्वेंटी, ये पुराना पीडीएफ है तो इसके अंदर ट्वेंटी वन टाइप दिखाए हैं, लेकिन नई वाली NCERT में जो फिर नई वाली NCERT है उसके अंदर ट्वेंटी अमीनो एसिड दिखाए हैं कि जो प्रोटीन के अंदर अमीनो एसिड मिलते हैं किस तरीके के होते हैं, ट्वेंटी टाइप्स के अमीनो एसिड पाए जाते हैं, ठीक है। जो R group proteinaceous amino acid के अंदर है वो हाइड्रोजन भी हो सकता है, then amino acid is called glycine, ठीक है। आर ग्रुप अगर प्रोटीन, आर ग्रुप अगर अमीनो एसिड के अंदर हाइड्रोजन पाया जाता है तो अमीनो एसिड को कहते हैं ग्लाइसिन। अगर मिथाइल ग्रुप है तो एलेनाइन, हाइड्रोक्सिल मिथाइल है तो उसको कहते हैं सीरीन। तीन का स्ट्रक्चर दिखा रखा है फिगर 9.1 में, वो हम आगे देख लेंगे। केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करें अमीनो एसिड की, तो बेसिकली उसके अंदर दो फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, एक सी ओ एच ग्रुप और क्या एक अमाइनो ग्रुप, ठीक है। तो इन्हीं ग्रुप की वजह से क्या होगी, केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ रिफ्लेक्ट करेगी अमीनो एसिड की। जैसे अगर हम बात करें अमीनो और कार्बोक्सिलिक ग्रुप के बेसिस के नंबर के बेसिस पे, तो ये एसिडिक होता है, जैसे glutamic acid, that means glutamic acid के अंदर सी ओ ओ एच वाला ग्रुप प्रीडोमिनेट करेगा। बेसिक हो सकता है जैसे लाइसिन, न्यूट्रल होगा लाइसिन बेसिक है, इनमें दोनों ही एक दूसरे को मतलब आ, कोई भी डोमिनेट नहीं करेगा, दोनों काउंट्रैक्ट होंगे मतलब, ठीक है। सॉरी बेसिक है ना, तो बेसिक में जो हमारा अमीनो ग्रुप होगा वो प्रीडोमिनेट करेगा। सॉरी ये जो बेसिक है लाइसिन, इसके अंदर अमीनो ग्रुप डोमिनेट करेगा, इस वजह से ये लाइसिन न्यूट्रल है, लाइसिन बेसिक है। सॉरी न्यूट्रल की बात करें तो न्यूट्रल में वैलिन है, ठीक है, ग्लूटामिक एसिड एसिडिक है, बेसिक में लाइसिन है और न्यूट्रल में क्या है वैलिन। सेम उसी तरीके से एरोमेटिक अमीनो एसिड भी है, जैसे tyrosine, phenyl alanine, tryptophan. Particular क्या क्या है, tyrosine, phenyl alanine, tryptophan. Particular property amino acid की क्या है, ionizable nature of the N H two and C O O H. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी अमीनो एसिड की ये है कि ये क्या हो जाता है, एन एच टू और C O H group, C O O H group ionize हो जाते हैं। इस तरीके से डिफरेंट पीएच में आप देखेंगे कि अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर जो है चेंज होता रहता है। <clears throat> यहाँ पर देखिए आप बी वाले स्ट्रक्चर में अमोनिया के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है सी ओ के ऊपर निगेटिव चार्ज है। तो इसको कहते हैं जहाँ पर आप पोलराइज नेचर देखें अमीनो एसिड का तो उसको कहते हैं ज्विटर आयनिक फॉर्म जहाँ पे पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज दोनों प्रेजेंट है। लिपिड्स जनरली वाटर इंसॉल्यूबल होते हैं। ये सिंपल फैटी एसिड भी हो सकते हैं। फैटी एसिड के अंदर क्या होता है? कार्बोक्सिलिक ग्रुप प्रेजेंट होता है, वो भी किससे? आर ग्रुप से अटैच हुआ हुआ। आर ग्रुप मिथाइल भी हो सकता है, इथाइल भी हो सकता है और हायर नंबर हो सकता है सी एस टू ग्रुप का जो वेरी करता है from carbon one to nineteen carbon. जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो पाल्मिटिक एसिड के अंदर सिक्सटीन कार्बन होता है, इंक्लूडिंग कार्बोक्सिल कार्बन, मतलब जो सोलह कार्बन है वो कार्बोक्सिल ग्रुप, कार्बोक्सिल कार्बन को मिलाकर हैं। एराकिडोनिक एसिड की बात करें तो ट्वेंटी कार्बन होता है including carboxyl carbon. Fatty acid कुछ भी saturated that means without double bond और अनसैचुरेटेड मतलब उनके अंदर carbon double bond carbon present हो सकता होगा अनसैचुरेटेड। तो फैटी एसिड सैचुरेटेड भी हो सकते हैं और अनसैचुरेटेड भी हो सकते हैं, ठीक है। अगर हम सिंपल लिपिड की बात करें जैसे ग्लिसरॉल जो कि ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन है, एक सिंपल लिपिड की बात करें तो ग्लिसरॉल है जो ट्राई हाइड्रोक्सी प्रोपेन है। काफ़ी सारे लिपिड्स के अंदर क्या होता है, ग्लिसरॉल और फैटी एसिड दोनों होते हैं, ठीक है। Many lipids have both glycerol and fatty acid. देखिए अगर हम सिंपल लिपिड की बात करें तो इन्होंने कहा है कि ग्लिसरॉल, ठीक है, जो क्या है ट्राईहाइड्रोक्सी प्रोपेन है, लेकिन ये कह रहे हैं कि काफ़ी लिपिड्स के अंदर ग्लिसरॉल और फैटी एसिड दोनों यूनिट होती है। यहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर दोनों यूनिट प्रेजेंट होती है ग्लिसरॉल और फैटी एसिड, तो यहाँ पर फैटी एसिड एस्टेरिफाइड हो जाता है ग्लिसरॉल से। ग्लिसरॉल के अंदर क्या है, ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होगा और फैटी एसिड के अंदर सी ओ एच ग्रुप होगा। ये सी ओ ओ एच ग्रुप और ओ एच ग्रुप आपस में क्या बना लेते हैं, एस्टेरिफाइड हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम हम देखते हैं कि फैटी एसिड एस्टेरिफाइड हुआ रहता है ग्लिसरॉल से। फिर इनको मोनोग्लिसरीड भी कह देते हैं जहाँ पर ये एस्टेरिफाइड होता है, that means एक unit monoglyceride, diglyceride and triglyceride. इन्हें फैट और ऑयल कहते हैं मेल्टिंग पॉइंट के आधार पर। ऑयल्स के अंदर क्या होता है, लो मेल्टिंग पॉइंट होता है जैसे जिंजली ऑयल, और ये विंटर्स में भी ऑयल में ही, ऑयल की फॉर्म में ही प्रेजेंट होता है, मतलब सॉलिडिफाई नहीं होता उसमें विंटर में भी। क्या आप आइडेंटिफाई करते हैं फैट को मार्केट से आइडेंटिफाई कर सकते हैं? ये आप देखिए कुछ लिपिड्स के अंदर फास्फोरस और फॉस्फोराइलेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, कुछ लिपिड्स के अंदर क्या होता है, फास्फोरस और फॉस्फोराइलेटेड कंपाउंड्स प्रेजेंट होते हैं। इसका एग्जाम्पल लेसाइथिन है। ये इन्हें क्या कहते हैं, फॉस्फोलिपिड कहते हैं। जब लिपिड्स के अंदर फास्फोरस या फिर फॉस्फोराइलेटेड कंपाउंड्स प्रेजेंट होते हैं तो उसको क्या कह देते हैं, फॉस्फोलिपिड कह देते हैं। और ये फॉस्फोलिपिड कहाँ प्रेजेंट होते हैं, सेल मेम्ब्रेन के अंदर। लेसाइथिन एक इसी इसी का एग्जाम्पल, लेसाइथिन में आप देखेंगे फॉस्फोराइलेटेड कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं किसमें, लिपिड्स में। कुछ टिश्यू स्पेशली जैसे न्यूरल टिश्यू, इनके अंदर क्या होता है, लिपिड्स प्रेजेंट होते हैं with more complex structure. Neural tissue में जो लिपिड्स होंगे उनका और भी ज़्यादा क्या हो, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर कार्बन कंपाउंड प्रेजेंट होते हैं जहाँ पर हेट्रोसाइक्लिक रिंग पाई जाती है।
जैसे इनमें से कुछ नाइट्रोजनस बेस है, एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन, यूरेसिल और थाइमिन। जब ये शुगर से अटैच हो जाते हैं तो इसको कहते हैं न्यूक्लियोसाइड्स, ठीक है। ये जब नाइट्रो नाइट्रोजनस बेस शुगर से अटैच हो जाते हैं तो उनको कहते हैं न्यूक्लियोसाइड। अगर फॉस्फेट ग्रुप भी अटैच हो जाए या फिर फॉस्फेट ग्रुप एस्टेरिफाइड हो जाए शुगर से तो उसको कहते हैं nucleotide. Adenosine, guanosine, thymidine, uridine, cytidine, ये सब क्या है? न्यूक्लियोसाइड है। ये याद करने वाली बात है। एडिनोसाइन, गुआनोसाइन, एडिनिन क्या है? अगर हम एडिनिन की बात करें तो एडिनिन क्या है? नाइट्रोजनस बेस है, ठीक है। अगर ये नाइट्रोजनस बेस शुगर के साथ अटैच हो जाता है तो हम कहते हैं न्यूक्लियोसाइड। अगर अब ये न्यूक्लियोसाइड के अंदर फॉस्फेट ग्रुप आकर अटैच हो जाता है तो बन जाता है न्यूक्लियोटाइड। तो adenosine, guanosine, thymidine, uridine, cytidine, ये क्या है? न्यूक्लियोसाइड है। Adenylic acid, thymidylic acid, guanylylic guanylic like acid, guanylic acid, uridylic acid, cytidylic acid, ये सब क्या है? न्यूक्लियोटाइड। जितने भी एसिड वाले होंगे ये सब न्यूक्लियोटाइड हो गए। न्यूक्लिक एसिड जैसे डीएनए और आरएनए, इनके अंदर न्यूक्लियोटाइड ही होता है। डीएनए और आरएनए इसके अंदर क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड होता है। डीएनए और आरएनए आज तो आपको पता ही है कि जेनेटिक मटेरियल की तरह वर्क करता है। तो इस तरीके से हेडिंग पूरी कंप्लीट होती है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट। चलो ये भी देख लेते हैं ये क्या है। शुगर का स्ट्रक्चर दिखा रखा है, ग्लूकोज और यहाँ पर राइबोस दिखा रखी है, glucose C six H twelve O six and ribose is five carbon sugar, that means I C five H ten O five. यहाँ पर अमीनो एसिड दिखा रखे हैं जो फिगर नाइन पॉइंट फाइव में ऊपर पढ़ा था हमने। तो यहाँ पर आर ग्रुप एच है तो ये अमीनो एसिड ग्लाइसिन है, सी एच थ्री एलेनाइन है और हाइड्रोक्सिल हाइड्रोक्सिल मिथाइल अगर प्रेजेंट है तो सीरीन हो जाएगा C S two O H, ठीक है। Fatty acid palmitic acid sixteen carbon, glycerol trihydroxypropane, यहाँ पर ट्राईग्लिसराइड दिखा रखा है जहाँ पर R one R two R three क्या है, डिफरेंट फैटी एसिड है। फॉस्फोलिपिड लेसाइथिन, लेसाइथिन में आप देखेंगे कि यहाँ पर फॉस्फोराइलेटेड कंपाउंड प्रेजेंट है लिपिड्स के अंदर। ये फिर कोलेस्ट्रॉल का स्ट्रक्चर दिखा रखा है जो कि ब्यूटीफुल स्ट्रक्चर है। एडिनिन प्यूरिन जो कि डबल हेट्रोसाइक्लिक रिंग है और डबल साइक्लिक रिंग है, ठीक है। ये यूरिसिल पायरिमिडीन, एडिनिन, यहाँ पर आपको न्यूक्लियोसाइड का स्ट्रक्चर दिखा रखा है, एडिनोसाइन, यूरिडीन और यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड। तो यहाँ पर आप देखिए कि न्यूक्लियोटाइड के अंदर क्या है, फॉस्फेट ग्रुप न्यूक्लियोसाइड से जाकर अटैच हुआ तो क्या बन गया, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। तो इस तरीके से वीडियो काफ़ी बड़ी हो चुकी है, सेवनटीन मिनट की। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।